चलिए जानते हैं बॉलीवुड की आज कुछ खास खबरें। राम मंदिर उद्घाटन में बड़ी बड़ी हस्तियों को किया गया आमंत्रित। पॉपुलर शो रामायण में राम का किरदार निभा चुके अरुण गोविल और सीता माता का रोल करने वाली दीपिका चिखलिया को भी इनवाइट किया गया, लेकिन इस भव्य कार्यक्रम में शामिल होने के लिए सुनील लहरी को नहीं बुलाया गया। इस वजह से वह काफी नाराज हैं। सुनील लहरी ने इस मामले में दिया अपना reaction. Reality show Bigg Boss 17 के फिनाले की बदली तारीख। रिपोर्ट के मुताबिक बिग बॉस 70 का फिनाले 15 हफ्ते बाद 28 जनवरी 2024 को होना था, लेकिन अब बिग बॉस 17 के विजेता का नाम एक दिन पहले यानी 29 जनवरी 2024 को घोषित किया जाएगा। शूरा का हाथ पकड़कर एयरपोर्ट पहुंचे अरबाज खान, बुरी तरह ट्रोल हुए। लोग बोले किसका बच्चा है, वीडियो हुआ वायरल, लोग जमकर बना रहे हैं मजाक। 64 साल की उम्र में बिना पैंट के काउच पर ऐसी हरकत करती नजर आई नीना गुप्ता। मचलती नीना गुप्ता का वीडियो आपको कर देगा हैरान। इस वीडियो के साथ उन्होंने लिखा, या जल भुन लो या मुझे प्यार करो, चुनाव तुम्हारा है। हिमाचल प्रदेश के शिमला में एक चौंकाने वाली खबर आई। लुधियाना में शूटिंग करने गई शिमला आई मॉडल को बनाया दरिंदगी का शिकार, मॉडल के साथ हुआ रेप। अंतिम संस्कार के दौरान साउथ एक्टर विजयनाथ को दी गई 72 तोपों की सलामी। कोयम्बेडु में तमिलनाडु पुलिस द्वारा 72 तोपों की सलामी के साथ किया गया उनका अंतिम संस्कार। डंकी और सालार के तूफान के बीच धीरे धीरे ही सही 600 करोड़ के करीब पहुंची एनिमल। धीरे धीरे ही सही, लेकिन रणबीर कपूर की फिल्म 600 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करने की पूरी कोशिश कर रही है। अभिनेता विजयकांत के अंतिम संस्कार के दौरान थलपति विजय पर हुआ चप्पल से हमला, इंटरनेट पर वायरल हुआ शॉकिंग वीडियो। प्रभास की अपकमिंग फिल्म कल्कि 2898 एडी का डायरेक्टर नाग अश्विन ने किया खुलासा। कल्कि 2898 एडी का ट्रेलर 1 अप्रैल 2024 को रिलीज होगा। कॉमेडी फिल्म हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया और बद्रीनाथ की दुल्हनिया के बाद एक बार फिर दुल्हनिया 3 में दूल्हे राजा के रोल में नजर आएंगे वरुण धवन।